आज हम अनफोल्ड करेंगे आपके अलमारी का most demanded article. Pure chiffon की साड़ी है, सेम एज ORIGINAL पैटर्न पे टाई एंड डाई शेड के अंदर इसको अनफोल्ड करेंगे आज हम। अच्छा, सबसे पहले ये देख लें, प्योर शिफॉन की साड़ी है, ये साड़ी का पल्लू आ गया है टाई एंड डाई शेड के अंदर हैवी थ्रेड एम्ब्रॉयडरी के साथ। डिटेल चेक कर लें पल्लू की आप लोग, ठीक है जी। पल्लू की विड्थ चेक कर लें, exactly same as original width है पूरी पूरी साइजिंग के साथ। टाई एंड डाई शेड के अंदर प्योर शिफॉन के ऊपर। क्लोजअप चेक कर लें पल्लू का आप लोग। Heavy thread and sequence work की एम्ब्रॉयडरी है स्टिच पर्ल्स के साथ, पूरी कट वर्क के अंदर, ठीक है जी। ये पल्लुओं के बॉटम आ गए थ्रेड एंड सीक्वेंस वर्क में। इसका व्यू चेक कर लें पूरा आप लोग। प्योर शिफॉन के ऊपर टाई एंड डाई शेड के अंदर। क्लोजअप चेक कर लें एम्ब्रॉयडरी के, हैवी थ्रेड एम्ब्रॉयडरी है स्टोन्स वर्क के साथ, ठीक है जी। छन वर्क है पूरा same as original pattern and styling के ऊपर। ये इसके बॉर्डर्स आ गए ऊपर नीचे के टाई एंड डाई शेड के अंदर थ्रेड एंड सीक्वेंस एम्ब्रॉयडरी में, ठीक है जी। ये साड़ी का पल्लू आ गया डबल शेडेड शिफॉन के ऊपर। अच्छा जी, ये साड़ी का घेरा आ गया, डिटेल चेक कर लें घेरे की आप लोग। अच्छा जी, लेंथ एंड साइजिंग के इशू आते हैं, पूरा पन्ना है प्योर शिफॉन के ऊपर पूरी लेंथ के साथ। ये बॉटम आ गया साड़ी का थ्रेड एंड सीक्वेंस एम्ब्रॉयडरी में कट वर्क बॉर्डर्स के साथ पूरी फिनिशिंग में। ये साड़ी के बॉटम पे एम्ब्रॉयडरी है, heavy thread and sequence work की एम्ब्रॉयडरी है with heavy stone work. Close up check कर लें फैब्रिक का, प्योर शिफॉन के ऊपर same fabric use in original. ये इसका घेरा आ गया साड़ी का। अच्छा जी, ये आ गया है इसका ब्लाउज़, फ्रंट बैक का ब्लाउज़ है प्योर शिफॉन के ऊपर छन वर्क के साथ, ठीक है जी। क्लोज़अप चेक कर लें इसके आप लोग, exactly same as original pattern के ऊपर ये इसका ब्लाउज़ का फैब्रिक, ठीक है जी। You can compare with the original piece. And ये इसका हैवी अड्डा वर्क में नेकलाइन आ गया, क्लोज़अप चेक कर लें नेकलाइन के आप लोग, ठीक है जी। अच्छा जी, ये इसकी स्लीव्स का फैब्रिक सेम प्योर शिफॉन के ऊपर छन वर्क के साथ, डिटेल चेक कर लें इसकी आप लोग, ठीक है जी। ये इसकी स्लीव्स आ गई। अच्छा जी, डिटेलिंग चेक कर लें स्लीव्स में आप लोग। ये स्लीव्स के कफ्स आ गए हैवी अड्डा वर्क के अंदर, स्टोन वर्क के साथ, ठीक है जी। एंड ये स्लीव्स के बंचेस आ गए। ऑर्गेन्जा के ऊपर heavy thread and sequence embroidery है, डबल शेडेड थ्रेड के साथ, ठीक है जी। एंड ये आ गया है इसका रॉ सिल्क का पेटीकोट। Thank you.